हेलो व्यूअर्स, मैं हूं सरताज सर और आप देख रहे हैं Sartaz Sir Ki Class. ये अंग्रेजी भाषा में ऐसे ऐसे टॉपिक है ना जिनको लगता है समझने के लिए अमेरिका ही जाना पड़ेगा, मतलब समझ में ही नहीं आता है आसानी से। अब उन्हीं में से एक है Would Be. लोग अक्सर कंफ्यूज रहते हैं कि ये कहां लगाना है, कैसे लगाना है, कब लगाना है। मैं तो ये सोचता हूँ ससुरा लगाना ही क्यों है, इसका यूज बंद क्यों नहीं हो जाता, इसको चेंज क्यों नहीं कर देते, लेकिन वो तो हो नहीं सकता। सो भैया रिलैक्स हो जाओ, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपके लिए Would Be के 5 ऐसे बेहतरीन यूज लेकर आया हूं ना कि जिन्हें सीखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि इनका स्वागत कैसे करना है, इनका यूज कहां होगा। अब Would Be की पूरी जानकारी पाने के लिए इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सब्सक्रिप्शन बटन के बराबर में एक बेल आइकन होगा उसको दबा दीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और सीखते हैं Would Be के 5 इस्तेमाल। और याद रखना इस वीडियो में हम Would Be के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। अगर आपको खाली वुड के बारे में जानना है तो उस पर मैंने एक वीडियो बना रखी है, कोने में एक पट्टी चल रही होगी मेरे खोपड़ी के ऊपर, उस पर क्लिक कर कर आप उस वीडियो तक पहुंच सकते हैं वुड वाली पर। अभी नहीं, पहले ये वाली वीडियो देखो, बाद में वो देख लेना। टाइम ही टाइम पड़ा जिंदगी में, तुम पबजी खेलने के अलावा करते ही क्या हो। तो चलो खैर शुरुआत करते हैं। अब Would Be का पहला इस्तेमाल देखो, Would Be plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। जब भी ये फॉर्मूला बनता है ना तो Would Be का मतलब होता है Hindi में रहा होगा, रही होंगी, रहे होंगे। कोई भी सेंटेंस ऐसा हो जिसके लास्ट में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, वह सो रहा होगा, मैं पढ़ रहा होऊंगा, वह खेल रहा होगा, तुम जा रहे होगे, वह पैसे मांग रही होगी। कोई भी सेंटेंस जिसमें रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आए, Would Be plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी में बनेगा। अब आप कहोगे एक मिनट थम जाओ, ट्रेन क्यों बनने हो एकदम तेजस एक्सप्रेस, ये बताओ कि वो तो will be के साथ बनता है ना, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस, रहा होगा, रही होगी, ये Would Be के साथ कैसे बना? तो भैया फर्क समझो, वो फ्यूचर है, ये पास्ट है। वुड will का पास्ट है ना, तो ये रहा होगा पास्ट वाला है। अब ऐसे समझ में नहीं आएगा, एग्जाम्पल देकर समझाता हूं, हैंडसम सा एग्जाम्पल। देखो जैसे मेरा सेंटेंस है वह सो रहा होगा, अब इसके लास्ट में आ रहा है रहा होगा, लेकिन इसमें एक चीज और समझो, ये फ्यूचर वाला नहीं है, ये पास्ट वाला है। अब वो सिचुएशन पे पता लगेगा, मतलब अभी तो सेंटेंस लिखा है तो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा, जब तुम अपनी लाइफ में बोलोगे, मैं सिचुएशन बना के दिखाता हूं। जैसे मैं कहूं अरे भाई वो कल सो रहा होगा इस टाइम उसे तंग मत करना, तो यह है फ्यूचर की बात, क्योंकि मैं आने वाले समय की बात कर रहा हूं, तब वुड भी नहीं लगेगा, फिर will भी लगेगा, वो फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस है। और अगर आपने कहा अरे सर नंबर दिया था आपने, वो तो फोन ही नहीं उठा रहा है, और फिर मैं कहूं अरे भैया फोन नहीं उठा रहा है मतलब वो सो रहा होगा, तो इसका मतलब है मैं पास्ट की बात कर रहा हूं, जब आपने फोन करा था मैं उस टाइम की बात कर रहा हूं, तो पुराना वाला बीता वाला रहा होगा। अरे कल तुम गए थे क्या, नहीं मिला वो, अरे वो कहीं और जा रहा होगा, अरे कल तुमने उससे फोन किया था, क्या कर रही थी वो? अरे कपड़े धो रही होगी इसलिए तुमसे बात नहीं करी, चप्पल फेंक के मारी थी। तो भैया ये रहा होगा रही होगी पास्ट वाला है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। मुद्दे पे आ जाते हैं, वह सो रहा होगा, इंग्लिश में बोलेंगे he would be sleeping, he would be sleeping। जरा स्टाइल में बोलना पड़ता है। अब नेगेटिव में वुड not be कर दोगे, अब तो तुम्हें आता ही है। तो जहां पर भी आए रहा होगा रही होगी रहे होंगे पास्ट में, तो लगेगा would be plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। मजा आया जानकारी हासिल करके? लाइक दबाओ, नहीं दबाओगे अभी तो नेक्स्ट वाली स्लाइड देखो। और भैया नेक्स्ट वाला है would be plus verb की थर्ड फॉर्म। अभी इससे पहले आईएनजी के साथ बनाया था, अब है थर्ड फॉर्म। जब भी would be के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए तो वहां पर उसकी हिंदी होगी रहेगा, रहेगी, रहेंगे। अब ये नहीं कहीं पर रहेगा बोरिया बिस्तरा बांध के, I mean ये चीज ऐसे रहेगी, जैसे दुकान बंद रहेगी, ऑफिस खुला रहेगा। और एग्जाम्पल दिमाग में नहीं आते, कसम से गोबर भरा हुआ है दिमाग में। अब डायरेक्ट मैं अपना एग्जाम्पल ले लेता हूं। जैसे मुझे कहना है दुकान बंद रहेगी, भैया देख दुकान बंद रहेगी, छुट्टी है ध्यान रखियो, दुकान बंद रहेगी, तो इसे इंग्लिश में कहेंगे शॉप, the shop भी कर सकते हैं, खुजली हो रही तो मैं शॉप, मुझे नहीं हो रही, मैं तो शॉप ही बोलूंगा। Shop would be closed, close की थर्ड फॉर्म लगानी पड़ी, closed, shop would be close, दुकान बंद रहेगी, गाड़ी चलती रहेगी, तुम पिटते रहोगे, ऐसी ऐसी मतलब बना सकते हैं बहुत सारे। तो जहां पर भी आए would be plus verb की थर्ड फॉर्म, वहां पर लगेगा। हिंदी में उसका मतलब होगा रहेगा, रहेंगी, रहेंगे। या हिंदी में कोई ऐसा सेंटेंस तुम्हारे दिल में आ रहा है जिसमें लास्ट में रहेगा, रहेंगी, रहेंगे आए, उसे would be plus verb की थर्ड फॉर्म के साथ बना लेना। लाइक कर दो, अभी नहीं करोगे। चलो नेक्स्ट वाली स्लाइड देखो। और भैया नेक्स्ट वाला है would be plus noun. अबे कितने लफड़े, कभी आईएनजी लग रही है, कभी थर्ड फॉर्म लग रही है, कभी नाउन लग रही है, अंग्रेजी पर से भरोसा उठ जाता है इसी चक्कर में। खैर सिखानी तो पड़ेगी ना, चलो यूट्यूब है भैया। तो would be plus noun, अब नाउन मतलब कोई भी नाम हो, कोई पोस्ट हो, कोई चीज हो, तो भैया वो अगर हो would be के बाद नाउन हो तो वहां पर उसकी हिंदी होगी बनता, बनती, बनते। संटा बंटा की बात नहीं हो रही है, ध्यान से सुन लो, लीड लगा लिया करो कानों में, स्पीकर खराब पड़े तुम्हारे तो। बनता, बनती, बनते, जैसे मैं डॉक्टर बनता, तुम टीचर नहीं बनते, अरे वो जज बनते, वो इंस्पेक्टर बनते। तो ऐसे कई सारे सेंटेंसेस आप would be plus noun के साथ बना सकते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं जैसा कि हम हमेशा लेते हैं। हमारा एग्जाम्पल है मैं डॉक्टर बनता। अब ये एग्जाम्पल जो आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, टूटी हुई स्क्रीन पर, मुझे पता है साइड में स्क्रैच स्क्रैच गिरा दिया होगा तुमने फोन, तो मैं डॉक्टर बनता। अब ये अधूरा सा इसलिए लग रहा है क्योंकि लाइफ में जब बोला जाएगा तब अच्छा लगेगा। अरे यार अच्छा खासा मैं डॉक्टर बनता तो सही रहता, अरे यार मैं टीचर बनता तो सही रहता, अरे 10वीं में फेल नहीं होता 10 बार तो मैं अच्छा खासा दूल्हा बन जाता, दूल्हा बनता। तो ऐसे सेंटेंस, फिलहाल सेंटेंस है मैं डॉक्टर बनता, तो इसे English में कहेंगे I would be a doctor, I would be a doctor. अब देखा Would Be के बाद अ डॉक्टर यानी कि एक नाउन आ गया। तो जब भी आए Would Be के बाद नाउन, वहां पर बनता बनती बनते, लाइक they दो, नहीं दोगे क्या करूं मैं तुम्हारा। नेक्स्ट वाला देखो। अब भैया नेक्स्ट वाला है would be plus adjective. Adjective मतलब वो क्या बोलते हैं Hindi में एडजेक्टिव को, अरे वो विशेषण, नाम भी अजीब सा है। तो Would Be plus adjective, जब भी Would Be के बाद एडजेक्टिव हो तो वहां पर उसकी Hindi होती है होता होती होते, होता होती होते। ये वाला नहीं है, माइंड इधर उधर मत ले जाया करो, मतलब ये होता वो होता। अब एडजेक्टिव जैसे अच्छा बुरा, काला गोरा, ऊंचा लंबा, बोना मोटा, ये सारी चीजें जो होती है एडजेक्टिव यानी विशेषण होते हैं। नहीं आते तो उसके ऊपर भी वीडियो बनी हुई देख लेना। अपना प्रमोशन पहले कर देता हूं भैया, मैं वीडियो देख लिया करो। तो बात मुद्दे की क्या है कि Would Be के बाद एडजेक्टिव आए, जैसे अच्छा होता, बुरा होता, ये काला होता, तुम गोरे होते, कोई भी एडजेक्टिव आए। चलो एग्जांपल ले लेते हैं। अच्छा होता है, ये तो मतलब छोटा सा एग्जांपल है, इसे देख के तो मजा आ गया। तो अच्छा होता, इसे English में बोलेंगे it would be good. It लगाना पड़ता है जब खाली सेंटेंस होता है, सब्जेक्ट नहीं होता है, तो इट का प्रयोग करता है। इस पर भी वीडियो बना रखी है, देखते क्यों नहीं हो। तो it would be good. अब बुरा होता it would be bad, मोटा होता it would be fat. और अब तो तुम बना ही लोगे। तो कोई भी चीज जब तुम कहना चाहते हो अच्छा होता भैया अगर तुम हमें 100 रुपए दे देते, अरे बहुत बुरा होता भाई अगर तुम सनी से शादी कर लेते, याद आ गई आज मुझे, हो कितने दिनों का प्यार जाग गया। तो अब हम बात कर रहे हैं Would Be plus adjective की। तो जब भी आए तो होता होती होते। अब ज्यादा नहीं पकाऊंगा, एक लाइक they दो, कितने सारे लाइक आ चुके हैं अब तक, तुमने अभी तक लाइक नहीं किया। अच्छा अब लास्ट वाला देख के करोगे, चलो तो फिर देर किस बात की, Would Be का लास्ट वाला यूज देखो। और भैया लास्ट वाला है खाली Would Be, ये ऐसा ही है। और खाली Would Be का मतलब होता है होने वाली, होने वाले, होने वालू, होने वालू नहीं होता, I mean होने वाले, होने वाली, होने वाला। अब ये मतलब जब कहते हैं ना ये मेरी होने वाली बीवी है, वो मेरे होने वाले पति हैं, वो मेरी होने वाली मंगेतर है, वो मेरे होने वाले मेरे बॉस हैं, ये मेरी होने वाली कंपनी है, मेरा होने वाला ऑफिस है, बस अब ज्यादा ही हो जाएगा मतलब। तो ऐसे कभी भी सेंटेंसेस आए तो उसे कहते हैं Would Be. होने वाली पत्नी Would Be wife, होने वाले पति Would be husband. Example लेकर देखते हैं, जैसे अरे फोटो लगाना मैडम, ये किसका लगा दिया, अरे ठीक है, वह मेरी होने वाली पत्नी है। बहुत जूते पड़ने वाले इस सेंटेंस के बाद कसम से। वह मेरी होने वाली पत्नी है, इसे English में बोलेंगे she is my would be wife, she is my would be wife. वह कितना अच्छे से बोलने लगा मैं मैडम के सामने। तो भैया अब जाओ भाई। तो भैया जब भी आए होने वाले, होने वाली, होने वाले, वहां पर लगाएंगे Would Be और प्लस वही रिश्ता विश्ता जो है, ये भी याद रखना। खत्म हो गए। अब तुम्हें अगर लगता है और भी यूज है तो कमेंट बॉक्स में खुद ही पढ़ा लो, मुझसे मत वो करो।
और लाइक मुझे नहीं पता, लाइक देकर जाओ, पसीने आ रहे हैं, मुझे लाइक चाहिए। तो भैया ये थी आज की वीडियो would be के पूरे इस्तेमाल के ऊपर। I am sure आज से पहले आपको would be के ऐसे यूज नहीं पता होंगे। आज पूरे मोहल्ले में चर्चा कर दो कि भैया would be का यूज आ गया, आज तो पूरी सब्जी बननी चाहिए घर पे। अब भैया आपके लिए बहुत प्यारी प्यारी चीजें। सबसे पहली बात तो ये, अगर आप कार ड्राइव करते हो, ऑटो चलाते हो, या फिर ओला उबर चलाते हो, या ओला उबर में सफर करते हो और आपके पास वीडियो देखने का टाइम नहीं है, तो इस वीडियो की ऑडियो भी अवेलेबल है। उसके लिए लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्लिक करते ही भैया आए हाय आवाज कानों में लीड लगा और सो जाओ, पड़ जाओ बिल्कुल गाड़ी के पीछे की सीट पे और सुनते रहो मेरी वीडियो। अब ये एक नई फैसिलिटी शुरू कर दी है मैंने, अब मजा आया होगा तुम्हें सुन के, सुन के आएगा, I mean जाओ सुन लो। और दूसरी चीज यह है कि एवरी संडे रात 9 बजे आता है संडे कमेंट बॉक्स, आता नहीं है मतलब अब आने लगेगा संडे से। अब उसमें क्या होगा कि अगर तुम्हारे दिल में, तुम्हारे कलेजे में, तुम्हारे पेट में कोई सवाल है जो तुम्हारे पच नहीं रहा, पूछना चाहते हो, तो किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाओ, वो सवाल लिखो और लास्ट में लिख दो हैश Sartaz sir, hashtag तुम्हें पता ही होगा। और वो सरताज सर जब हैशटैग के साथ आप लिखोगे तो मैं आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स में से 10-15 कमेंट्स उठाऊंगा और संडे कमेंट बॉक्स में वीडियो में मैं उसका जवाब दूंगा। स्पेशल वीडियो एवरी संडे आया करेगी। अब क्या करना है, जाओ अपने दिल के सवाल पूछो, इस वीडियो को सभी लोगों के साथ शेयर करना, सभी चरसियों के साथ और पॉकेट मारों के जेब कतरों के साथ, और जाते जाते इस वीडियो को एक टुच्चा सा लाइक देकर जाना।